इस सारिणी में हमने ऊर्जा के कई रूपों को दो भागों में वर्गीकृत किया। इसका मतलब ये नहीं कि ऊर्जा के केवल इतने ही रूप हैं, ऊर्जा के विभिन्न रूप हैं। हो सकता है इन सारे रूपों को हम इस पाठ में कवर ना कर पाए, पर धीरे-धीरे आप इन रूपों के बारे में जानेंगे, कहीं पढ़ेंगे और इन रूपों से अवगत होंगे। साथ ही बच्चों, हमने ऊर्जा के स्वरूप को, उसके विभिन्न रूपों को समझने के लिए कई उदाहरण भी लिए थे। जैसे कि हमने देखा था कि जब हम अपनी हथेली को रगड़ते हैं तो उसमें से ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न होती है। मैंने यहाँ पे शब्द यूज किया था उत्पन्न होती है। वैसे ही मैंने बताया था कि यदि हम पत्थर को उठाकर ज़मीन से ऊपर ले जाते हैं तो उसमें स्थितिज ऊर्जा संचित हो जाती है। तो यहाँ पर ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, इस शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। संचित हो रही है, उत्पन्न हो रही है, इसका मतलब प्रोड्यूस हो रही है। तो बच्चों, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि ब्रह्मांड का जब निर्माण हुआ था, जितनी ऊर्जा से उसका निर्माण हुआ था, वो कुल ऊर्जा नियत है। केवल ऊर्जा के रूप बदलते रहते हैं, या यूँ कहें कि ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होते रहती है। ऊर्जा ना ही उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है। जैसे कि मैंने बोला कि हम पत्थर को ज़मीन से उठाकर ऊपर रख रहे हैं और उसमें स्थितिज ऊर्जा संचित हो रही है, तो जब हम नीचे से लेकर ऊपर उस पत्थर को उठाकर ले जा रहे हैं, इसका मतलब हमने वहाँ पर कार्य किया और यह कार्य ही उस पत्थर में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगी। वैसे ही जब हम अपनी हथेली को रगड़ रहे हैं तो वहाँ पर भी हम लोग कार्य कर रहे हैं, यानी कि हम लोग वहाँ पर यांत्रिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित कर रहे हैं। तो इस प्रकार जब भी हम किसी नई ऊर्जा के उत्पन्न होने की बात करें तो वो कभी भी उत्पन्न नहीं हो रही है। उसको हम ध्यान से देखें तो वो किसी अन्य ऊर्जा के का ही एक स्वरूप है जो उस रूप में परिवर्तित हो रहा है। और यही ऊर्जा संरक्षण का नियम भी है, law of conservation of energy, जिसके आधार पर पूरे ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा नियत है। और जब हम किसी सिस्टम, किसी निकाय का अध्ययन करते हैं, तब भी, भी हम यही पाते हैं कि उस सिस्टम की कुल ऊर्जा नियत ही रहती है। और यूँ कह सकें कि पूरे ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा नियत है, इसका मतलब ऊर्जा का केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण होता है, परिवर्तन होता है। ऊर्जा न तो नष्ट की जा सकती है और न ही उत्पन्न की जा सकती है। तो आइए बच्चों, हम एक और सारणी तैयार करते हैं जिनमें कुछ वस्तुओं को हम उदाहरण के रूप में लेंगे और देखेंगे कि उनमें से कौन सी ऊर्जा किस ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो रही है और इस रूपांतरण के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। वैसे बच्चों, ये सारणी आपके बुक में भी दी गई है, तो यहाँ पर हम उन सारणी को फुलफिल करने की कोशिश करते हैं। और साथ ही आपके दिमाग में कुछ और वस्तुएं होंगी तो आप उनको भी सारणी में ऐड कर लीजिए और इसी प्रकार आगे प्रोसीड करिए। देखिए कि उसको एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा और ऊर्जा के कौन से रूप हैं जो प्रारंभ में थे और बाद में चेंज हुए। तो सबसे पहले हम लेते हैं टॉर्च बैटरी। आपने टॉर्च को देखा है बच्चों, उसको जलाने के लिए हमको बैटरी का इस्तेमाल किया करना पड़ता है। तो ये बताइए कि इस टॉर्च से ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं? तो उस टॉर्च के स्विच को ऑन करेंगे, यानी कि बटन दबाएंगे। अब क्या होगा, इस टॉर्च के अंदर जो बैटरी है उसमें केमिकल रिएक्शन होता है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि इसमें आ, संचित होती है केमिकल ENERGY, यानी कि रासायनिक ऊर्जा। जैसे ही हम टॉर्च को ऑन करते हैं तो यह रासायनिक ऊर्जा परिवर्तित हो जाती है विद्युत ऊर्जा में, तभी तो वो बल्ब जलता है। और विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होने के साथ-साथ यहाँ पर आपको मिलती है प्रकाश ऊर्जा, बल्ब का जलना यानी कि प्रकाश ऊर्जा। और जलते जलते बल्ब गर्म भी हो जाता है, तो हम कहें कि वो ऊष्मीय ऊर्जा में भी परिवर्तित हो जाती है। बच्चों, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि केवल एक ऊर्जा को रूपांतरण दूसरी ऊर्जा में हो। जब रूपांतरण होता है तो एक ऊर्जा कई अन्य ऊर्जाओं के रूप में रूपांतरित हो जाती है। जैसे कि उस उदाहरण में हमने देखा कि जो बैटरी की केमिकल ENERGY थी, रासायनिक ऊर्जा थी, वो तीन रूपों में परिवर्तित हो गई। पहला तो विद्युत ऊर्जा, दूसरा हीट ENERGY यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा, लाइट ENERGY यानी कि प्रकाश ऊर्जा। तो यदि हम इस इन उदाहरणों को ले रहे हैं और कोई ऊर्जा मान लीजिए वहाँ पर मुझसे बताने में छूट जाती है, तो आप उसको अपने हिसाब से भी जोड़कर लिख सकते हैं कि इसमें परिवर्तन और किन-किन रूपों में हो रहा है। हम यहाँ पर बेसिकली जो इम्पोर्टेंट चेंज हो रहा है उसको ध्यान में रखकर ये सारणी को तैयार कर रहे हैं। दूसरा हम लेते हैं पेट्रोल। पेट्रोल, उससे ऊर्जा लेने के लिए क्या करना पड़ेगा? पेट्रोल का दहन। पेट्रोल का जलना हम नहीं लिखेंगे बच्चों, जलना और दहन होना यानी कि बर्निंग और कंबस्चन दोनों में अंतर है। जब जलता है तो आप देखें कैसा दिखता है, एक फ्लेम निकलता है, लाइट प्रोड्यूस होती है, हीट प्रोड्यूस होती है। लेकिन जब कंबस्चन होता है तो आपको फ्लेम नहीं दिखता, वो धीरे-धीरे अंदर ही अंदर आ, खपत हो जाती है उसकी, वो ENERGY में चेंज हो जाता है, किसी अन्य रूप में चेंज हो जाता है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि पेट्रोल का जलना नहीं होता बल्कि पेट्रोल का दहन होता है। आपके गाड़ी में स्टोर जो पेट्रोल है वो धीरे-धीरे दहन होता है और अन्य ENERGY के रूप में कन्वर्ट होता है। जब कभी पेट्रोल जलता है तो निश्चित रूप से उसमें फ्लेम आपको ज़रूर दिखाई देता है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पेट्रोल की दहन की। जब पेट्रोल का दहन होगा तो कौन सी ENERGY उसमें रहेगी? पेट्रोल के अंदर होती है उसकी रासायनिक ऊर्जा, और यह रासायनिक ऊर्जा कन्वर्ट होगी उस जिस गाड़ी में वो पेट्रोल रखा गया है उस गाड़ी को चलाने के लिए, यानी कि गतिज ऊर्जा में। तो यहाँ केवल गतिज ऊर्जा में कन्वर्शन नहीं होगा, बल्कि हम देखेंगे कि जो उसके अंदर गाड़ी के अंदर स्पार्क प्लग है उसको भी ऑन करता है, यानी कि विद्युत सर्किट को कंप्लीट करता है। तो यूँ कह सकते हैं कि विद्युत ऊर्जा में भी कन्वर्ट होती है। लेकिन यहाँ पर हम लोग मेन ऊर्जा जो हमको लास्ट में प्राप्त हो रही है उसका मेन फॉर्म, उसको हम यहाँ पर ध्यान में लेते हुए इस सारिणी में हम गतिज ऊर्जा लिख सकते हैं। हालांकि जब इसके गाड़ी स्टार्ट होगी, चलेगी, तो ये गाड़ी गर्म भी हो जाती है, तो इसमें थर्मल ENERGY भी प्रोड्यूस होती है, यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा भी यहाँ पर एक रूप में प्राप्त होती है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं डायनामाइट। डायनामाइट एक ऐसा पदार्थ है जो विस्फोट करने के काम आता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डायनामाइट जलता नहीं है, बल्कि यहाँ पर भी डायनामाइट का दहन होता है। और जब डायनामाइट का दहन होगा तो इसके अंदर छुपी रासायनिक ऊर्जा परिवर्तित हो जाती है लाइट ENERGY में, हीट ENERGY में और साउंड ENERGY में। आपको वहाँ पे प्रकाश भी दिखता है, गर्म भी हो जाता है और ध्वनि भी सुनाई देती है। और ये तीनों ही गतिज ऊर्जा के रूप हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं रासायनिक ऊर्जा कन्वर्ट होती है गतिज ऊर्जा में। अब नेक्स्ट उदाहरण लेते हैं हम रबर बैंड। रबर बैंड की ऊर्जा प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? रबर बैंड को खींचना पड़ेगा। जब रबर बैंड को खींचने का कार्य हम करते हैं तो यह कार्य रबर बैंड में पोटेंशियल ENERGY यानी कि स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। और जैसे ही हम रबर बैंड को छोड़ते हैं तो यह ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, यानी कि रबर बैंड गति करने लगता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि पोटेंशियल ENERGY कन्वर्ट होती है काइनेटिक ENERGY में। नेक्स्ट हम एक इंस्ट्रूमेंट ले लेते हैं, तबला। ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि ध्वनि प्रोड्यूस करता है। तो तबले से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तबले में थाप देना पड़ेगा, उसे बजाना पड़ेगा। जब तबले में थाप देते हैं तो बताइए कौन सी ऊर्जा किस ऊर्जा में रूपांतरित होती होगी? अब आप सोच रहे होंगे तबले में किस प्रकार की ऊर्जा होगी। तब देखेंगे कि जो तबले की चादर रहती है चमड़े की, वो खींची हुई रहती है, कसी हुई रहती है। कसी हुई है, खींची हुई है, यानी कि उसके विन्यास के कारण जो ऊर्जा उसमें संचित होगी वो होगी स्थितिज ऊर्जा। तो एक तबले में स्थितिज ऊर्जा होती है, जब इसको थाप देते हैं आप देखोगे उसकी चादर वाइब्रेट करती है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है, या यूँ कह सकते हैं कि तबले को बजाने पर ध्वनि उत्पन्न हो रहा है, तो तबले को थाप देने पर उसकी स्थितिज ऊर्जा ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित हो रही है। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट हम लोग लेते हैं गिटार।
गिटार भी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है बच्चों जो कि ध्वनि प्रोड्यूस करता है। गिटार में छुपी ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसके तारों को हिलाना पड़ेगा। जब उसके तारों को हिलाते हैं तो ध्वनि प्रोड्यूस होती है। तो ये बताइए, यहाँ पर गिटार में कौन सी ऊर्जा होगी? जब हम तारों को खींच कर रखते हैं, तार कसे हुए हैं, तो उस तार के विन्यास के कारण गिटार में पोटेंशियल ENERGY होगी। और जब हम उसके तार को हिलाते हैं तो यह पोटेंशियल ENERGY कन्वर्ट होती है गतिज ऊर्जा में, और गतिज ऊर्जा का प्रकार यहाँ पर है ध्वनि ऊर्जा, यानी कि स्थितिज ऊर्जा यहाँ चेंज होती है काइनेटिक ENERGY में, यानी कि ध्वनि ऊर्जा में। इसलिए तो बच्चों, जब ये तबले की चादर कसी हुई है वो ढीली पड़ जाती है या इस गिटार के तार ढीले पड़ जाते हैं तो इनकी पोटेंशियल ENERGY में भी चेंज आ जाता है। और इसीलिए जब इससे हम लोग कन्वर्शन देखते हैं ध्वनि ऊर्जा में, तो इस इंस्ट्रूमेंट की आवाज़ अलग-अलग होती है, क्योंकि अलग-अलग ध्वनि ऊर्जा यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है, प्रोड्यूस हो रही है यानी कि उत्पन्न हो रही है। ये शब्द मैं यूज़ ज़रूर कर रही हूँ बच्चों, पर जब भी मैं इन शब्दों का इस्तेमाल करूँ तो आप ध्यान में रखिए कि वहाँ पर उत्पन्न नहीं हो रही है, कोई ऊर्जा प्रोड्यूस नहीं हो रही है, वो केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो रही है। पर हम बोलचाल में इस प्रकार कह देते हैं कि ऊर्जा उत्पन्न हो रही है। तो आगे से आप लोग इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा बच्चों कि वहाँ पर ऊर्जा प्रोड्यूस नहीं हो रही है। तो हम बात कर रहे थे कि जब ये तबले की चादर ढीली हो जाती है या गिटार की तार ढीले पड़ जाते हैं तो इनकी स्थिति ऊर्जा चेंज हुई। इसका मतलब ये ऊर्जा जब किसी अन्य रूप में रूपांतरित होगी, परिवर्तित होगी, तो उस ऊर्जा के में, में भी परिवर्तन होगा। इसलिए तो हम देखते हैं कि इनसे उत्पन्न होने वाली आवाज़ भी डिफरेंट हो जाती है, चेंज हो जाती है। इसलिए आपने देखा होगा कि ये जो वादक होते हैं ये हमेशा तबले की चादर को या फिर गिटार की तार को कसते रहते हैं ताकि वो एक ध्वनि मेंटेन कर सकें। तो इस प्रकार हमने कुछ वस्तुओं की सारणी बनाई थी और देखा था कि उनमें से कौन सी ऊर्जा को किस ऊर्जा के रूप में हम परिवर्तित कर सकते हैं और इस ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए हमें क्या-क्या करना होगा। बच्चों, हम एक ऐसी और सारणी बनाएँगे जिसमें कि हम कुछ उदाहरण को लेंगे कि कौन सी ऊर्जा किस ऊर्जा में परिवर्तित हो रही है, और ये सारणी आपके बुक में भी दी गई है और कुछ उदाहरण भी आपको दिए गए हैं। तो आप जनरली यही करते हैं कि जितने उदाहरण बुक में दिए गए हैं उतना ही आप याद कर लेते हैं, पर हमारे दैनिक जीवन में चारों ओर हम देखें तो कुछ ना कुछ ऊर्जा किसी रूप में कन्वर्ट हो ही रही है और उनको हम जान नहीं पाते हैं। केवल जो बुक में लिखा है बस हम उसी को याद करते हैं और हमारे दिमाग में उसको बैठा लेते हैं। तो अभी हम जो सारणी बनाएँगे बच्चों, उसमें हम आसपास के उदाहरण लेते हैं और जितना हो सके हमें आसपास जो दैनिक जीवन में मिल रहा है उसी उदाहरणों से लेकर इस सारणी को प्रिपेयर करते हैं।
तो हम देखते हैं सबसे पहले पोटेंशियल ENERGY का काइनेटिक ENERGY में परिवर्तन, यानी कि स्थितिज ऊर्जा का गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। अब चलिए सोचिए आप, आपके आसपास बहुत सारी चीज़ें होंगी, आप खुद सोचिए कि ऐसा, अ, यहाँ पर ऐसा क्या है जिसमें कि स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो रही होगी। एक उदाहरण तो बच्चों आपके बुक में दिया ही है, जैसा कि पानी टंकी में पानी का स्टोर होना। क्योंकि आपने देखा होगा बच्चों कि पानी टंकी जो होती है उसमें पानी को एक ऊंचाई में स्टोर किया जाता है। पानी को तो स्टोर ही करना है, पर ऊंचाई में स्टोर क्यों करते हैं? क्योंकि जितना ऊंचा पानी टंकी होगा, मतलब पानी जितने ऊपर होगा, उसकी स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल ENERGY उतनी ही अधिक होगी। और जब उसको हम पाइप के ज़रिए घरों में प्रवाहित करते हैं तो यह ऊर्जा, पोटेंशियल ENERGY कन्वर्ट हो जाती है गतिज ऊर्जा में, और ये पानी बहुत दूर तक सभी घरों में सप्लाई हो पाता है। यदि टंकी हम नीचे ही बना दें तो जब पानी को रिलीज़ करेंगे तो ये पाइप में ज़्यादा दूर तक प्रवाहित नहीं हो पाएगी और सभी घरों को पानी नहीं मिल पाएगा। इसलिए पानी टंकी की हाइट बहुत अधिक होती है। तो यहाँ, आ, ये उदाहरण था स्थितिज ऊर्जा का गतिज ऊर्जा में परिवर्तन का। अब नेक्स्ट उदाहरण देखते हैं, झरने से पानी का गिरना। आपने देखा होगा बच्चों कि जो झरना कम ऊंचाई का रहता है उसमें पानी का वेग भी कम रहता है। ऐसा क्यों? क्योंकि झरने की ज़मीन से ऊंचाई यदि कम होगी तो उसमें कम स्थितिज ऊर्जा होगी, और यह स्थितिज ऊर्जा जब गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट होगी, पानी बह रहा है, इसका मतलब उसमें गतिज ऊर्जा हो गई, तो उस पानी की गतिज ऊर्जा भी कम होगी। इसलिए तो आप कम हाइट के झरनों को अच्छे से एंजॉय कर पाते हैं, उसके नीचे बैठकर उस झरने का आनंद ले पाते हैं। पर इसी झरने की हाइट बहुत अधिक हुई, यानी कि बहुत ऊंचाई पर पानी स्टोर है। जब यह पानी ऊपर से नीचे आएगा, यानी कि पोटेंशियल ENERGY जब पानी की गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होगा तो इसकी गतिज ऊर्जा भी बहुत अधिक होगी। और आप सोचेंगे कि हम इस झरने के नीचे इसको एंजॉय करने चले जाएं तो वो बिल्कुल भी आरामदायक नहीं होगा, बल्कि ये झरना आपको चोट पहुंचाने वाला होगा, क्योंकि इसकी गतिज ऊर्जा अधिक है। नेक्स्ट उदाहरण हम देखते हैं, खीले का ठोकना। बच्चों, खीले को हम कैसे ठोकते हैं? यदि आप टेबल पे खीला ठोकना चाहते हैं, खीले को नीचे रखते हैं, हैमर को उठाते हैं और उस खीले पर मारते हैं। आप हैमर को बहुत ऊंचा उठाते हैं और उसको मारते हैं। अगर वहीं पर रखकर आप ठोकने की कोशिश करें तो वो खीला आसानी से अंदर नहीं घुसेगा, लेकिन जैसे ही हथौड़ा को ऊपर उठाते हैं, मतलब उसकी हाइट आपने इंक्रीज कर दी, तो यहाँ हथौड़े पर कौन सी ऊर्जा आ गई? पोटेंशियल ENERGY, स्थितिज ऊर्जा आ गई। और जब आप उसको खीले में ठोकते हैं तो वह, अ, गतिज ऊर्जा प्रोवाइड करता है। अधिक हाइट में था तो अधिक गतिज ऊर्जा हो गई और इसके कारण खीला एक बार में टेबल के अंदर घुस जाता है।
अगला उदाहरण हम लेते हैं बॉल का गिरना। यदि बॉल एक ऊंचाई पर रखी गई है, एक हाइट पर है और वह बॉल नीचे आ रही है, तो हाइट पर रखे होने के कारण उस बॉल में होगी स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल ENERGY, और वही पोटेंशियल ENERGY कन्वर्ट होगी बॉल की गतिज ऊर्जा में और बॉल तेजी से नीचे की ओर आएगा। इस कॉन्सेप्ट को अच्छे तरह से समझने के लिए एक उदाहरण लेते हैं हम। मान लीजिए हमने दो एक समान बॉल ली है, एक को हमने कम हाइट पे रखा और एक को ज़्यादा हाइट पे रखा। अब दोनों बॉल को यदि आप गिराते हैं, हम यहाँ पर रेती में गिराएंगे, क्योंकि रेती में गिराएंगे तो जैसे ही बॉल गिरेगी तो रेती में गड्ढे हो जाएंगे और उससे पता चल जाएगा कि किसकी ऊर्जा अधिक थी। यदि हम कम हाइट से गिराते हैं तो उस रेती में बनने वाला गड्ढा कम गहरा होगा, लेकिन अधिक हाइट से गिराते हैं तो उस रेती में बनने वाला गड्ढा ज़्यादा गहरा होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जिस बॉल को अधिक ऊंचाई पर रखा गया था उसकी स्थितिज ऊर्जा अधिक थी और यह स्थितिज ऊर्जा जब गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हुई तो उसकी गतिज ऊर्जा भी अधिक हुई और गतिज ऊर्जा अधिक होने के कारण उसने, अ, अधिक काम किया, यानी कि इस रेत में गड्ढा बनाने का काम उसके द्वारा अधिक था। जबकि वहीं यदि उस बॉल की बात करें जो कम ऊंचाई में थी तो उसकी स्थितिज ऊर्जा कम थी, जब वो गिरा तो उसकी गतिज ऊर्जा भी कम थी और उसने कम काम किया, यानी कि उसने रेत में कम गड्ढा बनाया। इस तरह हमने देखा कि यदि स्थितिज ऊर्जा अधिक होगी और वो गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है तो गतिज ऊर्जा का मान भी अधिक होगा। अभी हमने जितने भी उदाहरण लिए स्थितिज ऊर्जा का गतिज ऊर्जा में परिवर्तन का, तो हमने केवल ऊंचाई के सापेक्ष इस उदाहरणों को देखा है, लेकिन आ, गत-, जो स्थितिज ऊर्जा होती है वो केवल ज़मीन से ऊंचाई की वजह से ही नहीं होती है, बल्कि वस्तु में विन्यास की वजह से भी होती है। मैंने आप लोगों को पहले भी इस बारे में बताया था कि स्थितिज ऊर्जा किसी वस्तु की स्थिति और विन्यास दोनों के कारण होती है। Potential energy is the energy possessed by a body by virtue of its position and configuration. तो यहाँ पर हम एक और उदाहरण लेते हैं जहाँ हमने रबर को खींच के रखा है। आप देखेंगे बच्चों कि यदि आप कम खींचते हैं तो रबर धीरे से पास आता है, अगर आप तेज ज़्यादा खींचते हैं तो रबर तेजी से पास आता है। आपने देखा होगा बच्चों, गुलेल। गुलेल एक ऐसा उपकरण है जिसको हम चिड़िया मारने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, किसी पेड़ में फल लगे रहते हैं उसको तोड़ने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। ये लकड़ी का बना हुआ वी का आकार का एक टूल होता है जिसमें एक हत्था लगा रहता है और उसमें रबर लगी होती है। आप रबर में पत्थर को फंसा देते हैं और रबर को खींचते हैं। यदि आप हल्का सा खींचेंगे रबर को तो आप देखेंगे पत्थर कुछ ही दूर जाके गिर जाता है, लेकिन आपको बहुत दूर भेजना है तो आप तेज़ी से उसको खींचते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा खींचते हैं, और जैसे ही आप उसको ज़्यादा खींचकर छोड़ते हैं तो वो पत्थर बहुत दूर जाता है। तो क्या होता है इसमें?
कि जब रबर को हम खींच रहे हैं तो खींचने में जो कार्य किया गया वो कार्य उस रबर की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो गया। तो आपने कम खींचा, कम कार्य किया तो कम स्थितिज ऊर्जा थी, इसलिए वो जब कन्वर्ट हुई, यानी कि पत्थर की गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हुई तो पत्थर ज़्यादा दूर नहीं जा पाया। लेकिन आपने जब ज़्यादा खींचा, ज़्यादा स्थितिज ऊर्जा संचित हुई और इसी कारण ही पत्थर की भी गतिज ऊर्जा अधिक हुई और वो बहुत दूर तक जा सका। ऐसे ही हम एक और उदाहरण लेते हैं, स्प्रिंग। हम जानते हैं बच्चों कि जब स्प्रिंग को दबाया जाता है तो वो फैल जाती है, जब उसको खींचा जाता है तो वो सिकुड़ जाती है। अब मान लीजिए इस स्प्रिंग को दबाकर इसके ऊपर एक बॉल रख दें तो क्या होगा? जैसे स्प्रिंग को छोड़ेंगे तो ये बॉल भी उछल जाएगी। हम एक बार स्प्रिंग को कम दबाते हैं और इसके ऊपर बॉल रखते हैं, हम देखेंगे कि जैसे ही स्प्रिंग को हम छोड़ेंगे ये बॉल कम ऊपर तक जाएगी। लेकिन अगर स्प्रिंग को ज़्यादा दबाया जाए और इसके ऊपर बॉल रखी जाए तो इसके ऊपर रखी बॉल अधिक ऊपर तक उछल जाएगी। ऐसा इसलिए क्योंकि हमने दबाया जब तो उसमें संचित हो गई स्थितिज ऊर्जा, कम दबाया कम संचित ऊर्जा, और जब वो कन्वर्ट हुई तो बॉल को कम गतिज ऊर्जा मिली। ज़्यादा दबाया ज़्यादा स्थितिज ऊर्जा संचित हुई और यही संचित ऊर्जा उस बॉल को अधिक गतिज ऊर्जा प्रदान करती है। तो इस प्रकार हमने अपने आसपास की चीज़ों से बहुत सारे उदाहरण देखे जिसमें स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है। अब हम अगला कन्वर्शन देखते हैं, यांत्रिक ऊर्जा का ऊष्मीय ऊर्जा में कन्वर्शन, यानी कि मैकेनिकल ENERGY का थर्मल ENERGY में कन्वर्शन। ऊष्मीय ऊर्जा को बच्चों हम तापीय ऊर्जा भी कहते हैं। अब इसके उदाहरण के रूप में देखें तो वही जो मैंने आपको बताया था, जब हम अपनी हथेलियों को रगड़ते हैं और उसके बाद अपने गालों को छूते हैं तो गर्म लगता है। हम अपनी हथेलियों को रगड़ रहे हैं, यानी कि हथेली में है यांत्रिक ऊर्जा। बच्चों यांत्रिक ऊर्जा दो भागों में बांटते हैं, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हथेली में गति हो रही है, तो यहाँ पर यांत्रिक ऊर्जा का रूप क्या है, गतिज ऊर्जा। तो कभी हम गतिज ऊर्जा का कन्वर्शन ऊष्मीय ऊर्जा भी ले सकते हैं और ये इसी उदाहरण में आएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, कोई एक उदाहरण में हम ये नहीं कह सकते कि यही ENERGY इसी ENERGY में कन्वर्ट हो रही है। एक ही उदाहरण में आप देखेंगे तो ENERGY के कई रूप हैं, तो हो सकता है मुझसे बताने में किसी ऊर्जा का स्वरूप छूट जाए या मैं भूल जाऊं, लेकिन आप उस चीज़ को यदि नोटिस कर रहे हैं तो आप उसको ज़रूर इस सारिणी में लाइए कि कौन सी ऊर्जा किस ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है। तो यहाँ पर जब हाथों को रगड़ रहे हैं तो वो यांत्रिक ऊर्जा है, जब हम अपने गाल को छू रहे हैं और गर्म लग रहा है मतलब वो ऊष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट हो गई। अब अगला उदाहरण देखते हैं, गाड़ी का ब्रेक लगाना। गाड़ी में जब हम लोग ब्रेक लगाते हैं यानी कि वहाँ पर मैकेनिकल ENERGY है, और यह ENERGY कन्वर्ट हो रही है ऊष्मीय ऊर्जा में। जब हम ब्रेक लगाते हैं तो जो पुर्जे हैं वो भी गर्म हो जाते हैं। हालांकि हम उसको स्पर्श नहीं करते, लेकिन उस मशीन के पुर्जों में ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है। उत्पन्न नहीं हो रही है, वो मैकेनिकल ENERGY थर्मल ENERGY में कन्वर्ट हो रही है। ऐसे ही बच्चों, जब आप मिक्सी ऑन करते हैं, कुछ पीसते हैं, हम देखते हैं ग्राइंड तो हो रहा है, उसके अंदर जो ब्लेड है वो घूम रहा है, घूम रहा है मतलब घूर्णी गतिज ऊर्जा या यूं कहें कि मैकेनिकल ENERGY। और उसके बाद हम जार को छूते हैं मिक्सी का तो वो गर्म हो जाता है। इसका मतलब मैकेनिकल ENERGY कन्वर्ट हो रही है ऊष्मीय ऊर्जा में, थर्मल ENERGY में। ऐसे ही आप किसी चीज़ को ग्राइंड करते हैं या यूं कहें आप पत्थर में यानी कि जत्ता में यदि किसी चीज़ को पीसते हैं तो हम देखेंगे कि वो पत्थर भी गर्म हो जाता है। बार-बार हम घुमाते हैं यानी कि घूर्णी गतिज ऊर्जा उसमें, अ, पत्थर में है, तो यह घूर्णी गतिज ऊर्जा कन्वर्ट हो जाती है ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में और हम देखेंगे वो पत्थर भी थोड़ी देर बाद गर्म होने लगता है। बच्चों, आपने कभी धातु के औजार बनते हुए देखे हैं? जब धातु के औजार बनाए जाते हैं तो धातुओं को विभिन्न आकृति में काटा जाता है, उनको पीटा जाता है। जब धातुओं को पीटा जाता है और उसके बाद हम उसको छूते हैं तो वो भी गर्म लगते हैं। धातुओं को पीटा जा रहा है, इसका मतलब वहाँ पर मैकेनिकल ENERGY है और ये मैकेनिकल ENERGY कन्वर्ट हो जाती है ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में। मतलब जब उसको पीटने के बाद हम छूते हैं उसे तो वह भी गर्म लगता है। बच्चों, आपने एयर कंडीशनर और रेफ्रिजरेटर को देखा है? ये भी मशीन है, इसमें भी यांत्रिक ऊर्जा है और जब इनको हम इस्तेमाल करते हैं तो हम देखते हैं कि एयर कंडीशनर का जो वेंट है, अ, वो भी गर्म हो जाता है। वैसे ही रेफ्रिजरेटर का पीछे वाला पोर्शन को यदि हम छू के देखें तो यह भी वातावरण को गर्म कर देता है, क्योंकि यहाँ पर भी ऊष्मीय ऊर्जा प्रोड्यूस होती है, या यूँ कहें कि यांत्रिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। अब हम अगला रूपांतरण देखते हैं, conversion of mechanical ENERGY to potential ENERGY, यानी कि यांत्रिक ऊर्जा का स्थितिज ऊर्जा में रूपांतरण। इसके लिए हमने वही उदाहरण लिया है, स्प्रिंग का दबाना। जब हम स्प्रिंग को दबाते हैं तो उसमें होती है मैकेनिकल ENERGY यानी कि यांत्रिक ऊर्जा। अब जब स्प्रिंग को दबा दिया जाता है तो यह मैकेनिकल ENERGY उस स्प्रिंग की पोटेंशियल ENERGY के रूप में यानी कि स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाती है।
और इसलिए तो जब स्प्रिंग को छोड़ा जाता है तो यह पोटेंशियल ENERGY फिर गतिज ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। तो स्प्रिंग का दबाना या स्प्रिंग का खींचना, यदि हम खींचते भी हैं तो उसकी हमने मैकेनिकल ENERGY दी, यह ENERGY स्प्रिंग को फैला देती है, यानी कि उसके कॉन्फ़िगरेशन को चेंज कर देती है, और इसीलिए अब ये मैकेनिकल ENERGY स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाती है। इसका एक अगला उदाहरण देखते हैं। किसी सामान को यदि हम उठाकर ऊपर रख दे रहे हैं, मतलब वहां पर हम मैकेनिकल वर्क कर रहे हैं, तो इस समय उस वस्तु में यांत्रिक ऊर्जा होगी, यानी कि मैकेनिकल ENERGY होगी। और जब वस्तु ऊपर रखी जाती है तो उसकी स्थिति के कारण उस वस्तु में पोटेंशियल ENERGY आ जाएगी, यानी कि स्थितिज ऊर्जा आ जाएगी। और आपने देखा कि वस्तु को जितना ऊपर ले जाएंगे उतना यांत्रिक कार्य करना पड़ेगा, यानी कि उतनी यांत्रिक ऊर्जा होगी। और इसी कारण जिस वस्तु की हाइट अधिक होगी उसकी पोटेंशियल ENERGY भी अधिक होगी। इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आपके पास ऐसा सामान है जो ब्रेकेबल हो, मतलब गिरने से टूट सकता हो। मान लीजिए कांच का ही आपने कोई सामान लिया। सबसे पहले आप इसको कम ऊंचाई से गिराते हैं। यदि आप कम ऊंचाई से गिराते हैं तो हो सकता है वो कांच की वस्तु टूट जाए या ना भी टूटे, केवल उसमें क्रैक आ जाए। लेकिन जब आप उसे अधिक ऊंचाई से गिराएंगे तो क्या होगा? निश्चित रूप से इस बार वह सामान गिरने पर चूर-चूर हो जाएगी, यानी कि टुकड़ों में बंट जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपने जब कम ऊंचाई पर रखा था उसकी स्थितिज ऊर्जा कम थी, इसलिए जब वो छोड़ा गया या गिराया गया तो यह ऊर्जा जब गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हुई तो इसने कम काम किया, इसलिए उस कांच की वस्तु में केवल क्रैक आया या हो सकता है वो टूटी ही ना हो। पर जब उसको अधिक ऊंचाई पर लेके गए, उसकी स्थितिज ऊर्जा अधिक थी, तो जब वहां से गिराया गया तो वो अधिक गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट है और उसने ज़्यादा काम किया, और इसलिए कांच की वस्तु टुकड़ों-टुकड़ों में बंट गई।